तेरी मोहब्बत ने दिल में मकाम कर दिया। Tujhe Na Dekhoon तो चैन मुझे आता नहीं है, एक तेरे सिवा कोई और मुझे भाता नहीं है। हर सवाल का जवाब नहीं मिल सकता।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दिलीप और आप मेरे साथ देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल RozEkFilm और हमेशा की तरह हमारे साथ है प्रदीप। और आज हम बात करने जा रहे हैं 1993 की फिल्म रंग, जो कि बॉक्स ऑफिस पर भी हिट थी और एक म्यूज़िकल ब्लॉकबस्टर फिल्म थी। इस फिल्म के गाने जो है वो आज भी गुनगुनाए जाते हैं, सुने जाते हैं और याद किए जाते हैं। इस फिल्म को जो है वो Divya Bharti की कुछ यादगार फिल्मों में से रखा जाता है, आखिर की फिल्मों में से याद किया जाता है। और Divya Bharti के साथ इस फिल्म में थी Ayesha Jhulka. बॉलीवुड की कुछ सबसे अच्छी लव ट्रायंगल फिल्मों में से माना जाता है इसे। और Ayesha Jhulka और Divya Bharti के साथ इस फिल्म में Kamal Sadanah भी थे। इस फिल्म के पोस्टर में आप देख सकते हैं। और इसके थोड़ा सा मैं डिटेलिंग पे जाऊँ तो ये है Mansoor Ahmed Siddiqui की फिल्म थी। Talat Jani ने इसे डायरेक्ट किया था। बहुत सारी फिल्में इन्होंने 90s में डायरेक्ट किया Talat Jani ने, एक जाना माना नाम थे। म्यूज़िक नदीम श्रवण का था और लिरिक्स समीर के थे। ज़्यादातर गाने इसमें भी समीर ने ही लिखे थे। आ, बहुत सिंपल सा कवर है और ये जो है काफ़ी, ये तो नहीं कहेंगे काफ़ी डैमेज है, लेकिन हाँ ये डैमेज होने लगा है। इसका कलर जो है वो निकल गया है, ओरिजिनल कलर जो है वो नहीं बचा है, वो उड़ गया था। तो ये एल्बम जो है, लेकिन हाँ कैसेट जो है वो अभी भी साबुत है, आप देख सकते हैं। ये टिप्स के 90s के कैसेट्स की पहचान है, ये वाइट कैसेट और पूरी तरह मिल्की वाइट ये कैसेट है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि रंग जो है वो काफ़ी पॉपुलर एल्बम था और करीब 20 लाख लगभग यूनिट इसकी सोल्ड हुई थी कैसेट्स की। और काफ़ी इतना पॉपुलर इसके गाने हुए थे कि ये फिल्म भी म्यूज़िकल हिट बन गई थी और बॉक्स ऑफिस पे इसने कमाल का बिजनेस किया था। म्यूज़िक के साथ साथ Divya Bharti की आखिरी फिल्म थी, इस वजह से भी इसे बहुत लोगों ने इंतज़ार किया था इस फिल्म को देखने के लिए और इसे देखने के लिए उमड़ पड़े थे जब ये फिल्म रिलीज़ हुई थी। तो चलिए बात करते हैं म्यूज़िक की। साइड ए की बात करेंगे। साइड ए का पहला गाना है तेरी मोहब्बत ने दिल में मकाम कर दिया। किसी से ये गाना छुपा हुआ नहीं होगा, I am sure सभी को याद होगा क्योंकि ये एल्बम के सबसे पॉपुलर गानों में से एक था। अलका याग्निक और कुमार सानू की वॉइस थी। फिर भी आ, मैं चाहूँगा कि प्रदीप जो है थोड़ा सा इस गाने को गुनगुनाएं।
तेरी मोहब्बत ने दिल में मकाम कर दिया। तेरी मोहब्बत ने दिल में मकाम कर दिया। मैंने भी अपना दिल ये जा तेरे नाम कर दिया। तेरी मोहब्बत ने दिल में मकाम कर दिया।
बहुत ही मेलोडियस गाना था। और रंग के एल्बम की मैं आपसे कुछ यादें शेयर करूं तो आ, ये इतना सक्सेसफुल एल्बम था कि जिस गली में जाते थे, जिस मोहल्ले से गुजरते थे, रंग के गाने जो है सुनाई पड़ जाते थे। और अगले गाने की बात करेंगे, साइड ए का जो दूसरा गाना था, कहीं मुझे प्यार हुआ तो नहीं, अगेन अलका याग्निक और कुमार सानू।
Tujhe Na Dekhoon तो चैन मुझे आता नहीं है, एक तेरे सिवा कोई और मुझे भाता नहीं है। कहीं मुझे प्यार हुआ तो नहीं है, कहीं मुझे प्यार हुआ तो नहीं है।
अगेन अलका याग्निक और कुमार सानू का ये सबसे पॉपुलर नंबर था। और अलका जी और सानू दा ने इतने हिट नंबर्स दिए हैं 90s में कि उन्हें गिनना मुश्किल है। और आ, क्या कमाल की जोड़ी थी इनकी। आगे बढ़ेंगे और एक और हिट नंबर, ये भी अलका याग्निक और कुमार सानू की वॉइस में था और पी सुनंदा ने इनमें सपोर्ट किया था उन्हें, आ, Tumhein Dekhen Meri Aankhein.
Tumhein Dekhen Meri Aankhein, इसमें क्या मेरी खता है। Tumhein Dekhen Meri Aankhein, इसमें क्या मेरी खता है। हाल क्या है मेरे दिल का, ये तो बस मुझको पता है। Tumhein Dekhen Meri Aankhein, इसमें क्या मेरी खता है।
ऐसा लगता है कि कितने रोमांटिक नंबर थे इस एल्बम में, एक से बढ़कर एक गाने जो ख़त्म ही नहीं हो रहे हैं और सारे गाने एक से बढ़कर एक।
चौथे गाने की बात करेंगे। ये गाना था Dil Cheer Ke Dekh, एक सैड सॉन्ग था। सानुदा के सैड सॉन्ग्स की बात करूंगा। नदीम श्रवण ने काफ़ी सारे सैड सॉन्ग्स उनसे गवाए हैं और आ, कमाल के सानुदा ने गाए हैं। और नदीम श्रवण के साथ जो ये गाने थे ये उस तरह के गाने हैं जो जतिन ललित और अनु मलिक जिस तरह का इस्तेमाल करते थे उससे अलग तरह का जो इस्तेमाल नदीम श्रवण करते थे। मेलोडी के ऊपर ज़्यादा फोकस रहता था नदीम श्रवण का, और सानुदा से वो चाहे रोमांटिक नंबर गवाएं या फिर सैड सॉन्ग गवाएं या कोई पेपी नंबर ही क्यों ना हो, तो वो मेलोडी का बहुत ध्यान रखते थे। और इस सैड सॉन्ग में भी आपको जो है मेलोडी जो है वो पूरी उभर कर आती हुई नज़र आएगी। तो ये गाना था Dil Cheer Ke Dekh, तेरा ही नाम होगा। और जैसा कि दस्तूर है, प्रदीप जो है वो थोड़ा सा इसे गुनगुना कर सुनाएंगे।
ऑडियो कैसेट में ये जो गीत है अलका याग्निक और कुमार सानू की आवाज़ों में अलग अलग है। अब मैं कुमार सानू वाला वर्जन आपको सुनाता हूँ। Dil Cheer Ke Dekh तेरा ही नाम होगा, दिल चीर के देख तेरा ही नाम होगा, तेरी वफा तेरी सदा तेरा पयाम होगा। आज भरी महफिल में कोई बदनाम होगा, आज भरी महफिल में कोई बदनाम होगा, तेरी वफा तेरा सितम तुझ पे इल्ज़ाम होगा। दिल चीर के देख तेरा ही नाम होगा, दिल चीर के देख तेरा ही नाम होगा।
ये 90s के जो एल्बम होते थे उसमें ख़ासकर कुमार सानू और नदीम श्रवण का, इवन अनु मलिक और आ, बाकी जो आनंद मिलिंद और बाकी कंपोज़र थे, एक सैड सॉन्ग ज़रूर होता था। मुझे ऐसा लगता है कि उस दौर में जो आ, दिल जले या फिर कहें कि इश्क में नाकाम लोग बहुत ज़्यादा होते थे, उनकी तादाद ज़्यादा होती थी, तो हर एल्बम में एक दो गाने जो है ना वैसे ही सैड सॉन्ग होते थे। खैर आगे बढ़ेंगे और अब हम बात करेंगे साइड बी की। और इसमें इस एल्बम में जो मुझे सबसे ज़्यादा पसंदीदा गाना है मेरा, वो साइड बी का पहला गाना है, क्योंकि ये सैड नहीं है, ये बहुत एक्स्ट्रा मेलोडियस भी नहीं है, ये बड़ा प्यारा सा गाना है, क्योंकि इसमें प्यार के हिसाब का जो है ना वो हिसाब किताब पूछा जा रहा है प्यार का। तो ये गाना था Mere Pyar Ka Hisab नहीं मिल सकता।
हर सवाल का जवाब नहीं मिल सकता, हर सवाल का जवाब नहीं मिल सकता, Mere Pyar Ka Hisab नहीं मिल सकता। हर सवाल का जवाब नहीं मिल सकता।
कमाल की मेलोडियस ये ट्यून थी जो नदीम श्रवण ने बनाई और क्या कमाल का उस पर अलका याग्निक और कुमार सानू ने गाया था और बहुत अच्छे लिरिक्स थे आ, समीर के और थोड़े से हट के लिरिक्स थे, क्योंकि ये जो बातचीत है कि आ, सवाल का जवाब प्यार का हिसाब नहीं मिल सकता, सवाल का जवाब नहीं मिल सकता, ये बहुत ही आ, कमाल का था। साइड बी के अगले गाने की बात करेंगे। ये दूसरा गाना है साइड बी का और अलका याग्निक का सिंगल है और बिल्कुल भी मुझे याद नहीं आ रहा है गाना, Coming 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 समथिंग इस तरह की कुछ लिरिक्स है। तुम्हें याद आ रहा है?
Coming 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 आई हूँ मैं, आपने मुझे पुकारा, इस तरह का।
ओके, नहीं मैंने नहीं सुना था। और अब जो है तीसरा जो गाना था वो तेरा ही नाम होगा, जैसे कि तुमने बताया था कि अलका याग्निक की अलका याग्निक का भी वर्जन है इसमें एक, और ये सानुदा वाला तुमने गा के सुनाया था, Dil Cheer Ke Dekh तेरा ही नाम होगा।
हाँ।
और आखिरी गाना जो है वो बहुत अनूठा गा, गाना था जो उस समय काफ़ी पॉपुलर हुआ था और ये जो रोमांटिक नंबर थे इसमें कई बार ये गाना जो है उसमें भारी भी पड़ गया था उस वक्त, क्योंकि इस गाने के लिरिक्स कुछ ऐसे थे कि ये जो रोमांटिक नंबर्स थे कुमार सानू पे उसमें भारी पड़ गया था। और एकमात्र गाना है जो उदित नारायण जी ने इस फिल्म में गाया था, इस एल्बम में गाया था और क्या हिट हुआ था ये गाना। मुझे नहीं पता कि आप लोगों को ये गाना याद है या नहीं, या आज के जनरेशन के लोगों को याद है या नहीं, या आज के दौर के लोग ये गाना सुने हैं या नहीं, लेकिन उस टाइम पे तो एक कमाल हिट हुआ था और वो टीवी वगैरह में, रेडियो वगैरह में खूब चलता था। और इस गाने को, ये एकमात्र ऐसा गाना है जिसे समीर साहब ने नहीं, सुरिंदर साथी ने लिखा था और ये गाना था Hum Tum Picture Dekh Rahe ho किसी थिएटर के अंदर, याद है? <laughs>
Hum Tum Picture Dekh Rahe ho किसी थिएटर के अंदर, Hum Tum Picture Dekh Rahe ho किसी थिएटर के अंदर, और बिजली चली जाए अंधेरा ही अंधेरा हो, और बिजली चली जाए अंधेरा ही अंधेरा हो, और हाथों में तेरे सनम हाथ मेरा हो, बिजली चली जाए अंधेरा ही अंधेरा हो।
बहुत ही कमाल का नंबर था ये, कमाल का गाना था। और इसका मुझे एक अंतरा याद आता है जो है कि न जाए मसूरी न जाए देहरादून, एरोप्लेन के अंदर मनाए हनीमून। कमाल का ये गाना था, बहुत ही मज़ेदार। और उदित नारायण साहब के कुछ सबसे मज़ेदार गानों में से एक है। बाद में तो उन्होंने कुमार सानू पे भी लीड ले ली थी, लेकिन उस वक्त जो है कि बहुत सारे एल्बम ऐसे होते थे नदीम श्रवण के और बाकी कंपोजर्स के, जिसमें बड़ी मुश्किल से एक या दो गाने उदित नारायण साहब को मिलते थे। दो तीन साल की जो बात मैं कर रहा हूँ, उस बीच में आनंद मिलिंद लगातार उनसे गाने गवा रहे थे, लेकिन कहीं ना कहीं कुमार सानू का जो डोमिनेशन था वो नज़र आ रहा था। लेकिन जो भी गाना उदित नारायण साहब को मिलता था वो ऐसे गाते थे कि वो मज़ा ला देते थे। खैर दोस्तों, ये rang movie की बात हुई। इस फिल्म को आज लोग आज भी याद करते हैं और Divya Bharti की आखिरी फिल्म के तौर पर याद करते हैं। और ये कमाल की फिल्म थी। बहुत से लोग ऐसा मानते हैं कि ये एक अंडररेटेड फिल्म थी, क्योंकि इसमें जो लव ट्रायंगल है बॉलीवुड का कुछ अलग तरीके से दिखाया गया था। दो बहनें, उनके बीच एक लड़का आ जाता है जो दोनों एक ही लड़के से प्यार करने लगती है। ये कमाल की फिल्म थी और Talat Jani ने काफ़ी अच्छा इस ड्रामे को डायरेक्ट किया था। और म्यूज़िक तो खैर इसका हमेशा की तरह ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर था ही। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहे हैं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं और लाइक और शेयर भी कर सकते हैं, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाएं और अपनी एनर्जी जो है इन पर ख़र्च करें और और भी शिद्दत से खर्च करें और भी शिद्दत से काम करें। और अभी कलेक्शन बहुत बड़ा है, रंग के साथ ये और बढ़ेगा। उम्मीद करता हूँ कि ये एपिसोड, ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। बहुत बहुत थैंक यू प्रदीप आपका।
धन्यवाद।
तो इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू हमारे साथ जुड़ने के लिए।